OTR की धीमी गती से भर्तियों के आविदन फशे दोस्तों अब बैर्थियों को चेताया OTR नुम्बर प्राप्ट नहीं किया तो खुद होंगे जिम्मिदार उत्तरपरदेश लोक्षेवा आयोग ने 1 अपरेल 2023 से अपनी सभी भर्ति प्रिक्षाव में ओनलाइन आविदन के लिए वन टाइम रजिस्टेशन अनिवारिय कर दिया है OTR की संख्या अभी बहुत कम है ऐसे में जिन भर्तियों के लिए आविदन के परकिरियाच चल रही है उनमें बिना OTR नुम्बर के अब बैर्थियों आविदन नहीं कर पा रहे है आयोग ने बैर्थियों को चेता है कि अगर OTR नंबर प्राप्ट नहीं किया तो भविश्या में आने वाली बड़ी भर्तियों के आविदन से वन्चित रह जाने पर अब्यार्थियों जिम्यदार होंगे OTR की धिमिकति के कान आयोगो पिछले दिनों तीन भर्ति प्रिक्षाओं के आविदन ते थी बढ़ानी पड़ी इनमें सायक नियोजक प्रिक्षा 2023 के आविदन के अन्तिम्ति थी 14 सितंबर से बढ़ाकर 21 सितंबर स्टाफ नर्स प्रिक्षा 2023 के आवजिन की अंतिम्ति थी 21 सितंबर से बढ़ा कर 29 सितंबर और स्टाफ नर्स आयरवेद प्रिक्षा 2023 की अंतिम्ति थी 4 अक्टूबर से बढ़ा कर 11 अक्टूबर करने पड़ी अगर OTR को बैर्थियोंने गंपिरता से नहीं लिया तो इसका खामियाजा खुद ही भुखदना होगा समय से रिजिसेशन करा ले नहीं तो जरूरत पढ़ने पर तीतियों को आगे नहीं बढ़ाये जाएगा और इसके जिम्मेदार खुद अब्यार्थी ही होंगे आयो के सामने अभी सभी बड़ी चुनोतियां बाकी हैं अक्टोबर में समिक्ष्या दिकारी साहे की समिक्ष्या दिकारी प्रिक्ष्या दोजार तेश का विग्यापन जारी करने के जाने की तयारी है आरो एरो के 181 पतो पर अक्टोबर के पहले सप्ता में विग्यापन संभावित है विग्यापन जारी होने वाले दिन से ही ओनलाइन आवेदन की प्रगिरिया सुरू हो जाएगी आरो एरो की भरती के लिए लाखों की संख्या में आवेदन आते हैं जबकि OTR की संख्या भी बहुत कम है एज में विग्यापन जारी होने के बाद OTR नमबर प्राप्त ने करने के कारण बड़ी संख्या में आवेदन से वन्चित हो सकते हैं